और ये अंडेकलेर्ड एमर्जेंसी की तरह देश के हलात हो गये हैं ये बात आज मैं इसलिए कहा हूँ कि यही बात आडवानी जी ने कही थी कि अंडेकलेर्ड एमर्जेंसी वाले हलात हो जाएंगे तो आज हलात होई हैं गुवर्नर जहां इनकी सरकार नहीं है वहां गुवर्नर के जरिए राज्येपालों के जरिए तंग किया जा रहा है मैं भी उसका पीडित हुएक हूँ, केरला के मुख्य मंत्री अभी जंतर मंतर पर आके गए, तमिलना डूप के मुख्य मंत्री अपने गुवर्णर से तंग है, उनका गुवर्णर भाशिनी नहीं पढ़ता, उनका लिखा हुआ, विधान सावा में जो पढ़ना होता है साब को जब भी कोई काम करते हैं, LG टांग अडाता है बीच में, सुप्रीम कोर्ड के जरीए सरकार चलानी पड़ रही है, हम भी सुप्रीम कोर्ड में पहुंचे हुए, RDF का पैसा, पच्पन सो क्रोड रूर्ल ड्वेल्मन फंड का, पंजाब का रोका हुए है, नैशनल हे कि सुप्रीम कोर्ड में मुझे जाना पड़ां को जला आप पर सुप्रीम कोड के पांचियरो के बेंच ना कहा, सर्कार के पास रहनेआ vast सुप्रीम कोड का पांचियरो का फैसला नहीं माना aluminant उसी दिन जारी करके कहते नहीं अर्विंद केजरीवाल को काम नहीं करने देंगे हम क्या हस्पताल बनाने वाला आज दिल्ली में हस्पताल बनाने वाला जिसने पूरे देश में हेल्थ करन्ती लेके आई पैरसीटा मोल की छोड़े सी टैबलेट से लेके 40-50 लाग जो पे अंदर जैन दिल्ली में स्कूल बनाने वाला जिसने लाखों बच्चे गरीबों के बच्चे नीट MBBS IIT में जाने योग कर दिये मनी से सो दिया जेल के अंदर है राज्यसवा में मोदी जी के खिलाब उठके बोलने वाला संजे सिंग अंदर है अभी अर्विन केजिरिवास साब को ले गए मतलब मुझे समझ नहीं आती कि देश में लोकतंतर है कहां है तीवी पत्रकार को यह अगर एसी रपोडिंग कर दे पत्रकार को पकड़ के लेके जाते हैं कोई यूट्यूबर के बारे में कोई यूट्यूबर कोई बोल दे कुछ उसके लिए कनून लेके आए यह आपका कॉंटेंट जो है यह बढ़ता हूँ है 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 व्यूद्य कर देश में देश में सबसे जाधा है बीजे वीवल देते हैं गोली मारो अधार आतंगबादी है कि इनको बोट दोगे तो आपके घरों में आएंगे यूट्यू है हम तो काम की राजनी करते हैं, हम नाम की राजनी करते हैं, मैं पंजाब का दो साल होगे मुख्य मंत्री बने हुए, दो साल में 47,000 सरकारी नोकरे दे के आपके सामने कड़ा हूँ, दो साल में हमने 839 आम आदमी क्लिनिक बना दिये, सबा क्रोड से ज्यादा लोग वहां पर आके दबाईले के ठीकों के चलेगे, क्या ये काम नहीं करने चाहिए हमें, आम आदमी क्लिन को बंद करने के लिए नैशनल हेल्थ मिशन का पैसा रूप रखा है, ये ना बनाओ जी, फिर 26 जनवरी की परेड में पंजाब की जहांकीनी हुई, क्यों जी, आजादी में 80% योगदन सा, हमारे वजर्गों का, हमारे पुर्खों ने कुर्वानियां दी, और 15 अगस्त और 26 जनवरी, आप पंजाब के बिना मना लोगे, कैसे मना लोगे, हाव डेर यू आर, किसने, वो खोते कौन है, शीद भगत सिंग की जहाकी को, जिसमें शीद भगत सिंग, करतार सिंग सराबा, लाला लाज पत्राई, मदलला, ढींगरा, जलेयां वाली बाग का कांट, जिसमें वो थे जहाकी में, उनको रिजट करने वाले ये कौन होते हैं ये भगत सिंग से बड़े हो गए, जिन्होंने देश लेके दिया, अब उनी के खिलाब कर रहे हैं, मुझे तो ये शक है, अगर इनका बस चले तो ये राष्ट्रिय गीत, जानगान मन से पंजाब का नाम निकाल देंगे, अगर इनका बस चले तो इतनी नफर्त करते हैं य पाकिस्तान के साथ, हमारे बेटे आज कारगिल से लेके पंजाब के लड़के खड़े हैं, सीना तान के, कोई भी दुश्मन की तरफ से कोई गोली आती है, सब सबसे पहले पंजाबियों का सीना है, तो ये इतना है, हमें नफर्त करते हैं, अब आर्बिन केजरिवाल ने क् किया, हम कहते रहें कि ये गिर्तार करेंगे, बहां ना डून रहे हैं, मुझे ये बता दीजिए, टाइमिंग क्या है, ये क्या चाहते हैं, विपक्ष का कोई भी नेता इस एलेक्शन में चुनाप परचार ना कर पाए, ये एलेक्शन छीनना चाहते हैं, तीन दिन पहले र चालिश तक भी जाएगा, और वो बारा परसेंट हैं, वो खराब होगी बोट हैं, उनके खिलाब नहीं हो, डाल सकता कोई, तो ये भी तो पूतन की रास्ते पर ही चल रहे हैं फिर, ये डिक्टेटर्शिप है, आक रात को आठ बजी आ जाओ गर, नौ बजी तक सर्च करते पैसे कमाने होते हैं, आपनी अच्छी बली नौकरी को चोड़ते, तो इनको ये ही लगता रहता है, कि हमारी तरह सारे ही, जो सादू को सभी लोग सादू लगते हैं, चोर को सब चोर लगते हैं, इनके एलेक्टरक बांड का क्या हुआ, आठ यार क्रोड के आसपास जब इ निकले हैं, कहते हैं, वो तो चंदा है, अगर कोई अच्छे काम करें, कहते हैं, नहीं तरह धन्दा है, अभी मैं परवार से मिलके आया हूँ, बेटा और बेटी हैं, आगे के एक्जाम देने हैं उन्होंने, किसे मिलने जाना है, कुई किताब ये इस से लिए उनको बाहर निकलने दे रहे, रिष्टेदारों के फोन आ रहे हैं, ये पुलिस से परमीशन लेनी पड़ रही है, कि सर प्लीज इनको बेज दो अंदर, नहीं जी, दो बंदों कोई बेजेंगे, ये चार है, बच्चों का क्या कसूरा जी, उनकी पतली का क्या कसूरा जी, तो ये सब को मुझे ये बता दीजिए, किस की मानते हैं ये, सब्रीब कोर की मानते हैं, नहीं मानते हैं, इलेक्शन कमिशन की मानते हैं, नहीं मानते हैं, सीबे की मानते हैं, नहीं मानते हैं, नितिय योग की मानते हैं, नहीं मानते हैं, ये तो कमाल है, मतलब मैं ही मैं हर जगा मैं ही मै सो ये बहुत ही मिंदनिय है आम आदमी पार्टी अब छोटी पार्टी नहीं है दस साल में राष्ट्रिय पार्टी बन गई कि दस साल में दो राज यों में हमारी सरकारे हैं दस हमारे राजसभा कि मैंबर chim एक मारा लोक सबा कमिंबर में करें पांच एम्मलक क्जृत में य॥οवकौन में मदिय प्रिदिय LSD में हमारी मेर और और चंडीगर का मेर हमारा है और वो तो पता ही होगा ना इसा । कैसे गिन रहा था वो 36 बोड गिनने थे 36 बोड कैमरे लगे हुए थे कैसे गिन रहा था ऐसे बोड देखके जब सुप्रीम कोड गए तो जस्स साब ने कहा कि दिखाईए कहा है बोड ये वो 8 के 8 बोड उन्होंने वैलेड करार दिये और पहली बर हुआ है जुडिशल हिस्ट्री में कि कोई मेर का नाम सुप्रीम कोड ने जारी कर दिया कि ये मेर होगा तो अगर 36 बोड में से 8 बोड खराब कर दिये मतलब आलमोस्ट 25 बोड मुझे इस बात का कोई हैरानी या खुशी नहीं है कि हमारा मेर बन गया मुझे इस बात की बहुत चिंता है कि 36 बोड में से 8 खराब कर दिये अभी चार जून को 92 करोड वोड गिने जाएंगे उनमें क्या करेंगे ये वोड कहीं डलता है जाता कहीं और है जीतता कोई और है ये इनुने एलेक्शन को ऐसे समझ रखा है जैसे बस अब हमारा ही काम है हम कहते रहे पिशली बार भी अर्विंग केजी बाल जी ने कहा था कि यहां देख रही है उसको सबको पता है लेकिन ऐसे किसी पड़ोसी जा किसी विदेशी राष्ट्रपती से कह लवा लेना कि यू आर दा मोस्ट है फेमस प्राइम मिनिश्र आफ दा वार्ड और अभी किसानों की समस्या थी हर्याना के बाटर पर रोक लिए पत्रकारों ने म यहां जीत कर करने के लिए तो वहीं के आएग सारा देश उनको डिली के वह यहां जीत के आएगे उनको यह तो यह किसानों की समय से तो हल नहीं करते तीवी पर याड आती है पापा यूक्रेन और रश्या का युद्रक बादिया मोधी जी ने अच्छा आप उनके युद्रक बाद सकते हो अपने किसानों से बाद नहीं करते हैं 200 पिलिमेटर को कमाल है हद है यह डेमोक्रसी नहीं है मैं आप के जरीए आपके टीवी के मन के जरीए क्रोडों लोगों को कहना चाहता हूं आम आदमी पार्टी जो है वो चटान की तरह अर्विंद केजरिवाल जी के साथ खड़ी है अर्विंद केजरिवाल को गिर्फतार कर लोगे उसकी सोच को कैसे गिर्फतार करोगे अर्विंद के तो मेरे जैसे लोग आगर मैं आटिस था है मुझे क्या जलूरत्ति मुझे भी बीच में गालियां देते रहें बीजे भी गालियां दे रहते हैं इनको डूखिस बात का है के आम घरों से बेटे-बेटियां जीत कर हमारी कुर्सीं पर क्यों बैठ गए यह पंगह यह हरते प् पर बड़ा संकट है कोई संकट नहीं है पार्टे को हम वो पत्ते नहीं जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे आधियों को कह दो अपनी अवकात में रहें सो पार्टी कुछ नहीं पार्टी और और मजबूत होके निकलेगी मैं आपको कह रहा हूं कि अर्विंद केजरीवाल एक व्यक्ति नहीं एक सोच है इतने दस सालों में देश में क्रोड़ों केजरीवाल पैदा हो चुके हैं उनको कहां कहां करता करोगे सारे बढ़ाएंगा म किस की तोड़नी रहे कि एम अले खरीदने अभी तक यहीं तो करते आएँ जहां पर जीपते नहीं वहां खरीद लेते हैं जहां पे बाइलेक्शन से जीते हैं तीस बंदों से इस्तिफा लेलो फिर बाइलेक्शन करवा लो हाउस की संख्या कम करके सुबा चार बज़े जगा लो के ओध करवा एक बर ओध करवा यह तो ट्रंप ने मिने खाल में सलाह नहीं पहले मांगी होगी बना ट्रंप को भी पिछली बार जे उत दिलवा लेते हैं कि एक वर तुझ ले बाकी बाद में हमेशा जी को भेज देंगे वांटी करने हैं तो देखो फ़ाड़ा लीगली फैसला है कि यसी नीचे वड़ी पर चीज आमांगे पार दास दिन दा रमांट मंगन गे पंत्रा दा मंगन गे फिर जुडीश रम होगा फिर जमानता कैंसल करौन गया होगा हूँ जब किसी की मानती ही नहीं है जा तो पांच जीरो का फैसले माना जब सब्सक्राइब तो किस पर वरोसा करेंगे तो इसलिए हमें कोई डर नहीं है जिए को फैसला करेगी कि कितना रमांट देना है अब टीचिरोपी को खतम करने में मुख्यारोपी वही है बीजेपी को ढरी वही है कि यार केजरी वाले गरा गया ना यह हमें इससे डर रहा कि उनको कॉंग्रस से क्या डर उनको बागी पार्टियों कि पते ने कितने इतने बड़ी-बड़ी बना के रखी होई है जूठी स क्षच्ची बनाके रखी है एक ही पार्टी है जिससेफी बीजिपी डॉन लगठा है आमादी पार्टी क्योंकि इतना तेजी है यह जा रही है और यह आगे तो इनको लगता है यह यह जहां भी पंजाब में देख लेंगे पंजाब में हमने कहा ओस ती आह सीरे तीराouch भा अ आंब तो इंडिया लाइंस में ज मामला कहिला और विन के जरीवाल नहीं है, यह मामला डेमोक्रेसी को बचाने का है, यह मामला लूपतांतर को बचाने का है. परवार हाउसलेच, केजरिवाल साब की जो पतनी है, उन्होंने कोई पहली बार नहीं ऐसा देखा, रामलीला ग्राउंड से पार्टी निकली, कितने दिन अंचन चलते रहे, जेल में भी पहले जाते रहे, तो ये ऐसी बात नहीं है कि परवार में कोई शिकन नहीं है, हां, ल ये इनकी गलत भहमी है, क्योंकि परचार में तो हम दुगन तिगना जो जोश है, उसके साथ जाएंगे, और हमारे सब अभी मैं जाओंगा, अपना, गोपाल राय जी से, पंकर गुपता जी से, सबसे जो हमारी पी एसी है, हाई कमांडर, उनके साथ मीटिंग करने हैं, इतना है, हमारा अलाइस जो है, वो बिल्कुल मजबूत है, अलाइस के पूरे साथियों ने विलोध भी किया है, और आने वाले दिनों में, और ज्यादा हम एलेक्शन कमिशन को भी लिखेंगे, कि एक नैशल पार्टी के नैशल कन्वीनर को आप पकड़ के आप उस समय तोड़ दिया, आपने शर्दफवार की पार्टी तोड़ दी, ठीक है, आपने जो चाहते हो कि इसको तोड़ दो, इसको इसका चोंचनाव चिन चीन लो, इसका ये चीन चीना चप्टी ज्यादा देर नी चलती, मैं इतना जूठ चल रहा है देश में, मैंने पारलिमेंट म को तोड़ने की बाते कर रहे हैं, मैंने पारलिमेंट में बोला था कि लंबे सफर को मीलों में मत बांटिये, कौम को कभीलों में मत बांटिये, एक बहता दरिया है मेरा भार्त देश, इसको नदियों और जीलों में मत बांटिये, हम आरी पार्टी जो है वो बहुत जोश मे जगा जगा पर आज पूरे देश में विरोध भी किया है और अर्विन केजरिवाल इस संकट के समय से बड़े नेता बनके उबर के आएंगे और लोगों को आज पता चल गया कि कैसे यह धमनकारी नीतिया जो इनकी बीजेपी की हैं कि लोगतंतर में अगर हम नहीं जीते जो जीत गया उसको दबा लो यह चलिए नहीं है आपके उपर में ज्यादा जिम्मेदारी आगए क्या लगता कि आप उस भूमिकाम होंगे केजरिवाल जी वाली भूमिकाम में सब्सक्रार केंपेनर आपक है मैं पहले भी जाता रहूं एसी कोई बात नहीं है मेरे लिए को नह होगा मैं पार्टी कब फ़तर से पाइगा असर पाइगा इसी जिम्मेदारियां बटियार पाजपाद यह किनिया सीटा ने पजाब चलिए किनिया नितास को हैं हैं दो अब 117 में से दो हैं बान्दमे वालों को सवाल पूच लेगो आप कि पाजपा कहते ही होगा यह ख्या कीमत उसकी लगती है जो मंडी में हो हमारा जो मले हैं हमारे जो पार्टी के वलंटियर हैं वह बिकाओ नहीं है वह मंडी में अवेलेबल में है कीमत क्या लगा होगा उनकी यह उनका नहीं एका लेद सबस्टत और में है करें। झाल झाल